तो दोस्तो आज 31 मार्च 2022 और आज में लेके हैं आपके लिए शीवा ग्लोबल एग्रो इंडेस्ट्रीस लिमिटेट का कम्प्लीट शेयर एनलाइस और इस कम्पनी को पर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें परमेशुर जीने कमेंड किया था तो अगर आपका भी कोई कोई रिश है तो प्लीज नीचे कमेंड बॉक्स में कमेंड कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें और चार पटन को अनलाइस करके मैं आपको बताना वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कम्पनी पर निवेश करना चाहिए की नहीं और वीडियो की शुरुबात में दोस्तो हम इस कम्पनी का क्वाटरली रिजल पर भी एक नज़र दालेंगे और अगर आपका बास ट्रेडिंग करने के लिए दिमाट अकाउन है तो वीडियो के निचे डिस्क्रिप्सन पर मैंने लिंक दे दिया है जिससे आप ग्रो जिसे बड़े प्लाटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउन ओपन कर सकते हैं और वीडियो के निचे डिस्क्रिप्सन पर दिये गए लिंक को यूज करके अगर आप ग्रो में अकाउन ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउन एक्टिबेट हो जाएगा आपको 100 रुपिस का बोनस मिलेगा ग्रो के तरफ से जिसका आप चाहा तो शेर भी बाय का सकते हैं चाहा तो उसे अपने बैंक के अकाउन में भी ट्रांसफर कर सकते हैं तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी का कॉटरली रिजल्ट एक मज़र दिखा देता हूँ तो यह है इस कंपनी का डिशंबर 2021 का फ्रेश क्टरली रिजल्ट अगर रेबिन्यू पे देखेंगे तो इस साल में रेबिन्यू पे प्रोफिट हुआ है कंपनी को 25% का नेट इंकम दोस्तो 65% से जाद आप कंपणी साल में प्रॉफिट में है, नेट प्रॉफिट मार्जिन में लगबग 32% के आसपास कंपणी को प्रॉफिट हुआ है इस साल में, ओपरेटिंग इंकम में दोस्तो लगबग 38% के आसपास कंपणी प्रॉफिट में है इस साल में, वहीं अगर कम्पनी का cost of revenue देखा जाए तो 24 परसन का शांदर profit हुआ है कम्पनी को इस साल में तो quarterly result के मुताबिक ठीक ठाक है ठीक ठाक है बहुत अच्छा नहीं है अगर आप इस कम्पनी पे निवेश करना चाहते है तो पहले अपनी तरफ से इस कम्पनी को बारिकी से समझ लिजिए उसके बाद ही निवेश कीजिए इस बग तुरंद मैं आपको इस कम्पनी पे निवेश करने का सला बिलकुल नहीं दूँगा क्यूंकि मैंने कम्पनी का चार्ट प्रण देखा है बहुत ही अच्छा नहीं है थोड़ा सा negative पे जाद नजर आ रहा है मुझे फिर भ यहां पर आप देख सकते हो 78 करोड का इसका मार्केट के अब 78 रुपिस का शेयर प्राइस भी हो चुका है कुछ दिन पहले 100 रुपे के आसपास जा चुका था इसका शेयर प्राइस अगर इसका लोईस्ट प्राइस देखा जा तो 27 रुपया रहा इस साल में इस कम्पनी का प्राइस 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 अर्णिंग रशियों का इसवक्ति कंपनी का नंबर ठीक ठाग है बहुत अच्छा नहीं है लेकिन ठीक तक है कंपनी का बुक वेलोव आप देख सकते 100 रुपे के आसपास लेकिन लॉंग टम पे यह कंपनी आपको अच्छा खासा डिवीडेन यहां पर देख सकते हैं अगर बाकी सारी चीज़े अच्छा है तो बिल्कुल निवेश किया जा सकता है निवेश कहिरने से पहले आप अपनी फाइनेंसर एडवेजर से एक बार सलामसुरत जरूर कर लिजिए यहां पर बाकी का चीज़े हम देख लेते कंपनी का फेस वेलो आप यहां पर देख सकते हैं 10 रुपे का है मोस्ट इंपोर्टन चीज़े देख लेते हैं थोड़ा सा स्क्रोल डाउन करके यहां पर आप देख सकते हो कंपनी का उधारी पर बिजनेस था उसमें इंप्रूमेंट लाए है दूसरा स्टॉक इस ट्रेडिंग एड़ 0.81 सालों में कंपनी का अबर अलाकर देखा जाए तो कंपनी का सेल्स गुलोद रहा सेरी 5% के आसपास तो एक नजर हम इस कंपनी का जो शेर होल्डिंग पैटन है वहां देख लेते तो पता चल जाएगा हमें प्रोमोटर का होल्डिंग कितना है तो मैं आपको लेके आ चुका कंपनी के शेर होल्डिंग पैटन पे आप यहां पे देख तो 58% का शांदार होल्डिंग है इस कंपनी में प्रोमोटर का यहां पर डोमेस्टिक इन्वेस्टर का होल्डिंग जीरो हो चुका है इस बगर्मेंट का छोड़ा सा स्टेग है इस में 0.02% का लेकिन सबसे उठाके इस कंपनी पर निवेश किया जा सकता है निवेश करने से पहले मैं आपको फिर से कह देता हूँ एक बार आप अपनी फाइनेंसर एडवाजर से सलामा सुराज जरूर कर लेना दोस्तों तो चलिए अभी हम इस कंपनी का चार्ट परटन को अनेलाइस करते हैं देखते तो लिस्टिंग हुआ था 1995 में ठीक है 13 रुपे के आसपास लिस्टिंग हुआ था ये कंपनी उसके बाद थोड़ा सा और नीचे आ गया था 2000 तक ये कंपनी 5-6 रुपे में आ चुका था हाई एच बनाया था 2010 में ये कंपनी लगबक अभी का जो हाई है उसके आसपास जा ठीक है ये छीजय ध्यान से कंपनी फिर से नीचे आया हाई बनाया कुछ दिन रुका फिर नीचे आया 2010 2010 वा डिर ठीक है तो आसम बदीड धाम और पर फें से 30 14 छोड़ाओ उसके भाद फिर से 17-18 रूपे पर आ चुका है तो इसका बिजनेस मोडल आप देख सकते हैं जो शेस का चार्ट परने उपर जाता है फिर से नीचे आता है फिर से उपर जाता है तो अगर इसी तरह से चलता रहा तो अभी इस कंपणी का नीचे आने की बारी है तो अगर आप लॉंग टर्म प इसी तरह चलता रहा तो आने वाले दिने में और भी शेर प्राइस सस्ता होगा और अगर सस्ता हो चुका है शेर प्राइस तो आपको यहां महेंगे प्राइस में बेचने का अच्छा मोगा आ चुका है और सस्ता होने के बादा फिर से बाय कर सकते हैं तो लॉंग टर्म की पटन की नजरिये से यहां पर आप सुइंग ट्रेट बहुत अच्छा कर सकते हो अगर आपको सुइंग ट्रेट की जानकारी है तो ठीक है और इस वक्त इस कंपनी पर बिल्कुल भी मत निवेश कीजिए अगर आप एक स्मार्ट इंवेस्टर हैं तो आपको ज्यादा कुछ ब पर आचुका है तो चार्ट पटन का मुताबिक फिर से अभी नीचे आने की बारी है मैं आपको बता चुका हूं इससे पहले तो हो जितना जल्दी हो सकते हैं या फिर अगर आपको लगता है कि आने बारे दिनों में इसका शेर प्रेस उपर जाएगा तो इसका जो लोवर स टो वियू हम आपको एजुएट कर रहे थे जानकारी दे रहे थे जानकारी के से बता रह थे ठीक है तो हमारी जानकारी आपको video कこちら कमेंट box में जरूर बताना video अच्छा लगर तो लग Geez2 अपने दोस्तों को शेयर करना मिलते हैं दोस्तों अगले video में एक और आई से ही जा इवान इवान